हमारे मेयर जो असल में ढक्कन चोर हैं, जो कि एक ढक्कन 900 का मिलता है वो 2700 का बेचते हैं, क्योंकि बनाते नहीं हैं। मीडिया के रिपोर्ट के हिसाब से वो जितने भी गटर के ढक्कन बनाए जा रहे हैं वो मार्केट में सेल किए जा रहे हैं। उनके कहने के मुताबिक रोज़ाना हम 300 से 400 गटर के ढक्कन बनाते हैं और एक महीने में पूरी कराची में गटर के ढक्कन लग जाएंगे। 3 महीने से ज़्यादा हो चुके हैं गटर के ढक्कन नहीं लगे। और अक्सर हमारे साथ ये होता है कि हम कराची वालों को किसी भी मसले को हाईलाइट करने के लिए या तो हमें जेलों में जाना पड़ता है या तो हमें कत्ल कर दिया जाता है, क्योंकि ये कत्ल है। यहाँ पे कल एक छोटा बच्चा गिरा, उसको जब निकालने के लिए उसका मामू कूदा तो वो दोबारा जिंदा वापस नहीं आया। उसके छोटे 3 बेटियां, एक बेटा है, एक हफ्ता पहले ही बेटी पैदा हुई है। यार आप लोगों को शर्म आना चाहिए। झूठे दावे हैं आप लोगों के, आपके बातें, आपका काम आपके लीडर की तरह है, खोखला, सिर्फ शर्म का मुकाम है तुम लोगों के लिए।
तुम हंसोगे कि ये कमजोर सी आवाज है क्या, झंझनाया हुआ थर्राया हुआ साज है क्या। जिन असीरों के लिए वक्फ है सोने के कफस, उनमें मौजूद अभी ख्वाहिश परवाज है क्या। आह तुम फितरत इंसान के हमराज नहीं, मेरी आवाज ये तन्हा मेरी आवाज नहीं, मेरी आवाज ये तन्हा।